नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? तो अभी नई नई चीजें उठकर आ रही है, जहां हम कयास लगा रहे हैं कि सुशांत भाई को इंसाफ मिलेगा, सुशांत भाई को बहुत जल्दी अब वो सुकून मिलेगी, वो राहत मिलेगी जिसके लिए मैं, आप और भारत की पूरी जनता और भारत के बाहर भी कई ऐसे भाई बहनों हैं हमारे जिस चीज़ के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। लेकिन वहीं SharadPawar जी उठकर आते हैं और मुद्दा बनाते हैं कि जो ड्रग्स एंगल एनसीबी उठा रही है, इस वजह से बॉलीवुड को बदनाम किया जा रहा है, कई सुपर स्टार्स को बदनाम की जा रही है और उनका सवाल उठता है कि सीबीआई काम नहीं कर रही है। With all due respect Sharad Pawar ji, मैं आपसे सवाल यही पूछूंगी, इतने टाइम से जब मुंबई पुलिस काम कर रही थी तो मुंबई पुलिस के लिए आपने ये सवाल क्यों नहीं उठाए थे? मुंबई पुलिस के टाइम में आपने क्यों नहीं बोला कि महीनों काम करने के बाद भी कुछ भी सामने नहीं आया? जो मुंबई पुलिस शरीर को पंखे पे लटके देखे बिना, एक शरीर पे जब, एक बिस्तर पे जब लाश पड़ी हुई थी, उसको देखते ही बोल दिया कि यह आत्महत्या है, ऐसे मुंबई पुलिस पे उंगली नहीं उठाई आपने। और 35 से 40 दिन बीती है और सीबीआई जब से इस केस में आई है तब हमें जाकर पता चलता है कि क्या क्या चीजें इसमें हो सकती थी। तब हमें पता चलती है 13 जून को भी ये मर्डर हो सकता था। तब हमें पता चलता है कि वहां पे और भी सीसीटीवी फुटेज ऑफ थे। वहां पे हमें पता चलता है कि ये केस कैसे दिशा सालियान के केस से लिंक्ड था। तब हमें पता चलता है कि उनकी पड़ोसन का स्टेटमेंट क्या आता है। तब हमें पता चलता है कि ये केस किस तरीके से एनसीबी ड्रग्स एंगल से जुड़ी हुई है। तब हमें पता चलता है कि रिया चक्रवर्ती ने कैसे किस तरीके से भाई को लूटा। एक एक चीजें सामने आती है। तो आपको आज इतनी मिर्ची क्यों लग रही है, इतना बुरा क्यों लग रहा है? और ये सवाल आपने मुंबई पुलिस से क्यों नहीं पूछा? ये उंगली आपने मुंबई पुलिस पे क्यों नहीं उठाई? हमने अगर दो महीने पूरे के पूरे दो महीने से कहीं ज्यादा जब मुंबई पुलिस जो कि कुछ भी नहीं किया, सिर्फ गुमराह किया, इतने दिनों तक, इतने महीनों तक सिर्फ सबूत मिटाने का काम किया, उस पर जब उंगली नहीं उठाई, फिर सीबीआई पे उंगली उठाने वाले SharadPawar जी आप होते कौन हैं? दोस्तों, अभी जो चीजें सामने आ रही है, जैसे आज सामने आया S R A, S R A का मुद्दा सामने आता है और उस पार्टी में सबको पता है कि ArjunKapoor भी मौजूद थे। ArjunKapoor नशे में धुत, अपनी से कहीं बड़ी उम्र की ex wife of ArbaazKhan उर्फ ए, जो ArjunKapoor उर्फ ArbaazKhan भी हो सकते हैं। ArbaazKhan जिसका कि नाम हमने लिया नहीं, जिसका कि नाम एनसीबी ने बताई नहीं, लेकिन दो ढाई महीने पहले ही पहुंच जाते हैं IT cell के ऑफिस में और अपने लिए पहले से ही एक लेटर दे देते हैं कि कोई भी उनका नाम नहीं लेगा।
सर, जब आपका नाम ही नहीं आया था तो आपको इस बात का क्यों आपको अंदाजा था कि कोई ए शब्द आने वाला है? फिर क्यों बुरा लग गया था आपको? किस बात का भय था आपको? किस बात का डर था आपको ArbaazKhan sir? S S starts with all the Khan gangs, starts with S. Welcome Khan gangs, we must be waiting for you. क्योंकि जो नकाब आप लोगों ने पहना है इस लॉयल्टी के पीछे, इस रॉयल्टी के पीछे, इस क्लास के पीछे, इस लेवल के पीछे, इस स्टारडम के पीछे, वो चीजें अब खुलकर सामने आएंगी। तो मैं आपको बता दूं पवार साहब कि ये जो जिनको आप सुपरस्टार्स कहते हो या आपको लगता है कि बॉलीवुड बदनाम की जा रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। और आर से तो RanvirKapoor, रणवीर सिंह बहुत हैं। तो हम सबको पता है, जो नाम आज जो एनसीबी बता रही है, इन सबको पता है कि ये वही लोग हैं जिसके वजह से सुशांत भाई को हर दिन बेइज्जती सहनी पड़ी। ये वही लोग हैं जिन्होंने एहसास दिलाया सुशांत भाई को कि वो वर्थलेस है। ये वही लोग हैं जो स्टेज पे आउटसाइडर को, सुशांत सिंह राजपूत हो चाहे वो आयुष्मान खुराना हो, सबको बुलाकर बेइज्जती की है। ये वही लोग हैं जिनको कि पैसे तो खर्च करवाना अच्छा लगता है, इनके फ्लाइट में बैठ के उड़ना तो अच्छा लगता है, प्राइवेसी मेंटेन करना तो अच्छा लगता है, लेकिन जब एनसीबी बुलाती है तो ये लोग बोलते हैं कि मैं सुशांत के लिए ड्रग्स सप्लाई करती थी। तो आखिर क्यों? लेकिन अगर कहीं ना कहीं अगर आपको लग रहा है कि एनसीबी की वजह से, ड्रग्स एंगल की वजह से सुशांत की मौत पे पर्दा डाला जा रहा है, दोस्तों ऐसा नहीं है। जिस चीज को हम बहुत लाइटली ले रहे हैं या जिस चीज की वजह से हमें डर लग रहा है कि कहीं सुशांत भाई का मुद्दा दब ना जाए, बता दूं कहीं ऐसा भी हो सकता है कि यही एक ड्रग्स की वजह से, यही इस चरस नशा की वजह से सुशांत भाई को मुंह बंद कराया गया हो। जो आज एनसीबी एक एक करके इन सबको एक्सपोज कर रही है, हो सकती है ऐसा भी हो सकता है कि सबके बारे में सुशांत भाई दुनिया को खुद बताना, बताने वाले हों, खुद सबका खुलासा करने वाले हों, और ये बात दुनिया के सामने ना आ जाए इसलिए सुशांत भाई को मार दिया गया। आपको क्या लगता है इसमें ये बात कहां तक सच है? तो सुशांत भाई को इंसाफ मिलेगी, चाहे कोई भी कितना भी SharadPawar उठकर आ जाए या SanjayRaut उठ के आ जाए या पूरा ठाकरे सरकार उठकर आ जाए, हमें विश्वास है कि हम हिम्मत नहीं हारेंगे और हम सुशांत सिंह राजपूत को, दिशा सालियान को इंसाफ दिला के रहेंगे। Right friends, thank you so much. जय हिंद। आप अपने आवाज को इसी तरीके से उठाते रहें, हमारी आवाज को कोई नहीं दबा सकता, क्योंकि अगर इनको लगता है कि एक साहिल चौधरी को उठाने से आवाज दब जाएगी, तो मैं बता दूं ठाकरे सरकार, मैं बता दूं मुंबई पुलिस, मैं बता दूं क्राइम ब्रांच टीम, मैं बता दूं जितने भी मर्डरर्स दोषी हो, यहां पर सुशांत भाई के लिए लड़ने के लिए घर घर में, गली गली में, एक हर एक जगह एक साहिल चौधरी बैठा हुआ है। Thank you.